हेलो नमस्कार दोस्तों वेलकम टू मन्राज ग्लासिस आज की तारीक है तीन में 2022 और आज देख लेते हैं कौन-कौन से क्रण्ट अफेर्स इंपोर्टेंट है किनको हम डिसकस करने जा रहे हैं तो चलिए डिसकसन इस्टार्ट करते हैं पहला आर्टिवल जूट इन्डेस्ट्री के बारे में यह आर्टिकल आए है तो क्या ऐसा क्लोजर के कगार पर आ गई है ऐसा क्यों हुआ है इसके क्या Chelsea में कुछ यह है कि जो राजूट होता है वो बहुत ही हायर प्राइस पे मिल रहा है मिल मालिकों को बहुत ही हायर प्राइस पे उनको जो राजूट होता है जिसके लिए जूट से जो डिफरेंट आर्टिकल्स बनाते है डिफरेंट प्रॉडक्स बनाते है उन्हें वहती हायर प्राइस पर मिल रहा है इसका कारण क्या है कि देखो एक तो जैसे की होर्डिंग बहुत जादे हो जाती है जो रहा मैं टील इसकी होर्डिंग हो जाएगी तो इस वज़े से उसकी जो सप्लाई है बहुत कम हो जाएगी और जो आप जानते कि यह कुछ ऐसे दी जाने जिसकी वेसे उधर उसके प्राइज के प्राइज बहुत जादा हाई हो गए ठीक है अगे बढ़ते हैं अब क्या कंसर्ण्स है उसके बारे में थोड़ा साम जानते कि जो जूट सेक्टर है जूट सेक्टर में यह कंसर्ण्स करियेट होगे कि यह डिर रही है तो उन्हें चलाने के लिए रामेटिल नहीं मिल रहा है तो इस से अनएंप्लोइमेंट की जो समस्या है वह बहुत जादे बढ़ जाएगी और जादतर यह समस्या काम पर बढ़ेगी वैस्ट बंगाल ब्यार और आसा में क्योंकि यहां की 99 परसेंट जो आपकी पॉ बहारने के लिए गौवर्मेंट ने कौन-कौन से इनिशेटिव चलाया है उसके बारे में हम डिसक्स कर लेते हैं पहले इनिशेटिव है गॉल्डन फाइबर रेवोलुशन एंड टेक्नोलोजी मिशन है दूसरा है जूट पैकेजिंग मैटीरियल्स एक्ट 1987 तीसरा जूट जूट जियो टेक्स्टाइल चोथा आपका जूट इसमार्ट ठीक है यह कुछ इनिशेटिव है जो जूट सेक्टर को डेवलप करने के लिए उसे उभारने के लिए उसको इनास करने के लिए गौशन ने चलाया हूए थोड़ा सा जियो टेक्स्टाइल वर्ड का यहां पर पर्मेबल वर्ड की जो डेफिनिशन है वह यह कि पर्मेबल जो एक फाइबर है उसके अंदर से उसके थुरू आप गैस या लिक्विड को पास करा सकता है यानि कि वह पारदर सी नहीं कहेंगे मगर हां उसमें आप उसमें बहुत माइक्रो लेविल पर या ने लेल पर बह कि जो लूटिया गैस पास कराई जा सके अब जियो टेक्स्टाल बनता कैसा जियो टेक्स्टाल जो फाइबर होता है इसको अगर स्रों के साथ मिक्स कर दिया जाए तो इसकी जो सैप्रेशन की और फिल्टर करने की जो कैपैसिटी है यह चंपता है वह बहुत जादे बढ़ जात यह एक तरह का protection का काम करता है ठीक है तो यह से चेक्टील फाइबर बोला जाता है यह की चीज से होता है यह प्fare से बना हुँ अगे बढ़ते हैं अब इसके जो जैंडीйम है इसके बारे में dieta है के बारे में थोड़ा सा और जान लेते हैं कि यह होता का है कहां पैदा होता है कितने टेंपरिचर पर पैदा होता है इसकी जो पैदावार के लिए जो सबसे उप्यूक टेंपरिचर माना जाता हो 25-35 डीजसेंटीकेट के बीच में माना जाता है और रैन फाल कितनी होना चाहिए जिससे की जिसकी को कोई सूट करती है जुछ योदिनी बेच्था सूट कर Salem hours में इसकी पैदावार बहुत जादे देखने को मिलती है अगर इसके प्रोडक्शन की बात करें को कौन सा लार्जेस्ट परड्यूसर है कौन सा नहीं है हमारे जो प्रोडोसी देश जैसे की चाइना बांगलादेश इसके इन से हम कंपेशन करें तो इंडिया सबसे लार्जेस र्ट टेज बहुत साथ अब जो मेजर जूट प्रोडूशिंग से उनकी बात कर लेते हैं कैसे क्वेस सारह है लगवाफ दस भी जाद है तो मगर हम थोड़ा थोड़ा मोटा मोटा इनके बारे में जान ले वेस्ट बंगाल आपका बिहार उड़ीसा आसाम अंध्रापदेश मेगालिया तृपुरा यह कुछ इस्टेट है जिनमें जूट प्रोडेक्शन बहुत जादा होता है अब एक चीज यहां पर जानने वाली बात है कि गोल्डन फाइबर जूट कहीं दूसरा नाम है जूट को ही हम गोल्डन फाइबर के नाम से जानते हैं आपने पीछे भी देखा होगा कि जो आपका एक इनिसीटिव चलाता है गोल्डन फाइबर रिवोलुशन एंड टेक्नोजी मिशन अगर कोशन यह पूछ ला जाती है रस्या बनी बनाई जाती है यान कारपेट और भी कैसारे आर्टिफेक्स इसके बनाए जाते हैं ठीक है हमारा अगला आर्टिकल नेसल करिकुलम फ्रेमवर्क के बारे में यह क्यों न्यूज माया है इसके बारे में पहले हम जान लेते हैं देखें मिनिस्ट्री एजूकिशन पॉलिशी 2020 है उसके इंदर इसको जारी किया गया है इसका काम क्या होगा है इसका मेली जो फोकस होगा ओवरॉल डेवल्पमेंट होगा बच्कों का उन्हें स्किल प्रोवाइड करना होगा ठीक है इसमें टीचर का भी रोल बहुत एहम होता है ठीक है और इसम क्मिकि आप आगर किल्टर को नहीं जानोगे अपनी के बारे में नहीं जानो कि हमारा इडियन कल्चर क्या है तो एक तरह से all the holistic development of children's हो नहीं हो पाता है तो इसलिए क पारे में अपनी कल्चर के बारे में जानना बहुत जरूरी होता है तो इसलिए जो mandate document जारी किया गया क्यों जारी किया गया नेसल curriculum framework जो है ये इसकी जरूरत क्या आन पड़ी देखे जो हमारा education system है वो अभी colonial एरा का ही education system चलता आ रहा है उसमें जो उसका curriculum है उसमें बहुत ज़्यादा है revision की जरूरत है उस adaptation की बहुत जरूरत है तक कि हम आज की नए technology नए education environment और नए cutting edge technology cutting edge जो education system है उसके parallel हमारा Indian education system हो सके ठीक है आगे बढ़ता है इसके बारे में थोड़ा सा और जानते है नेसल curriculum framework के बारे में यह focus करता है आपका national education policy जो आपकी आई है 2020 पे उसके transformative implementation पे बहुत ज़्यादा focus करता है यह teaching and learning जो आपकी है उस पे बहुत ज़्यादा धियान देता है कि teaching और learning यह दो चीज़े ऐसी है कि teaching अगर बहुत outstanding होगी तो बच्चों में skill अपना भी हो जाएगी अब अपना भी skill आजाएगी कि अगर पढ़ाया अच्छा गया हो समझाया अच्छा गया हो तो learning obviously automatically अच्छी हो जाती है तो इस चीज़ को यह बहुत ज़्यादा इस ठेंटन करता है enable करता है अब यह क्या करता है हमारा जो हमारे प्रधानमंत्री मोधी जी ने new education policy आई है उसमें जो सपना देखा है कि उसको उस vision को साकार करने का एक काम करता है ठीक है अगे बढ़ते है अब इसका NCF जो है इसको किसे ने develop किया है इसको develop किया है आपकी national steering committee है जिसके chairman है डाक्टर के कस्तूरी रंजन और उसको NCRT के साथ मिलके develop किया गया है इसके अंदर क्या क्या include किया गया है इसके अंदर include है कि national curriculum framework for school education national curriculum framework for early childhood care and education national curriculum framework for teacher education and adult education इसमें teacher education, adult education, early childhood care और उनकी education और school education इस national curriculum के अंदर include किया गया है को इसको 28 पर भी 203 तक इसकी डेडलाइन के अब थोड़ा सा जो मैंडेट इसके अंदर क्या किया है थोड़ा सा उसे भी हो डिसक्त कर लेते हैं सब्सक्राइब की मुटिइसीप्लीन ऑड की दीजिक्षेन आपका इस जो निउड़ेटेशन पॉल goofy इसमें ये भी बोला गया था कि आपका आप वह एककी टाइम पर आगा जैसे कि आप कोई undergraduate course कर दो तो उस टाइम पर दूसरा भी कोई और कर सकते हैं कि आपका जो discipline है वो multi discipline बन जाए ठीक है मतलब एक साथ दूसरे courses को पर सकते हो कई courses को opt कर सकते हो एक time पर तो यह multi-discipline education का इसमें provision किया गया है इसमें ओवराल यह कह सकते है कि education के फिल्ड में आपकी flexibility को लेके आया है यह ठीक है एक आपका teaching and learning का बहुत बहतर और conducive environment करता है यह mandate ठीक है जो natural curriculum framework के यह cutting edge research पर focus करता है कि जो आपकी latest technology latest research है उसको include करता है और जो आपका नेसल जो pandemic आया था जो आपका यह आपका corona आया था उसमें जो लोस हुए है उसको आपका address करने की कोशिस करता है ठीक है आगे बढ़ते हैं आगे हमारा article है national semiconductor mission national semiconductor mission यह क्या है और यह क्यों यह न्यूजमाएं इसके बारे में जानते हैं देखे अभी हाली में क्या हुआ है कि ministry of electronics and information technology ने अपना एक पहला semi-con India 2022 conference inaugurate किया यह किस के अंडर inaugurate किया यह इंडिया semiconductor mission के अंडर inaugurate किया कहां पर inaugurate किया गया बैंगलोरों में inaugurate किया गया जो semi-con India 2022 है उसमें क्या है कि जो हमारे प्रदान मंत्री जी ने एक vision देखा था कि इंडिया को electronics manufacturing में semiconductor design में manufacturing और innovation का हब बनाना है एक इंडिया को एक leader बनाना है तो उस step को यह आगे लेके जाने का काम करता है जो आपका semiconductor semi-con India conference 2022 है उसमें इस विजन को एक फिलिप मिला एक उडान में लिए इस बार की थीम क्या थी इस बार की थीम यह कि catalyzing इंडिया semi-conductor ecosystem इसकी थीम थी इस conference की अब थोड़ा सम सेमिकंड़क्टर की definition semi-conductor कहते किसे उसके बारे में जान सकते हैं क्योंकि यूप्यसी और आपके बहुत सारे एक्जाम ऐसा है कि जिन में semi-conductor की definition डैक्टल इंडैक्टली पूछ ली जाती है तो उसका जानना बहुत जरू है देखो तीन फ्लो करता है यानि कि जिसका यह फ्लोफ इलेक्ट्रोन क्या होता है कंड़क्टिविटी होती है ठीक है उसी बहुत है यानि कि कंड़क्टर और इंसुलेटर के जिसे कि डैयोड होते है आपके transistor होता है और IC जिसा हम इंडिकेटरीटव सर्कूट भी बोलता है जो आपके लाइट-मृट्टी डैयोड होते है यहलाइट एमिटर होते आप देखते होंगे LED जो होती है उनमें इसका यूज क्या जाता है और जो आपकी कलपना नहीं कर सकते कि जो electronic market है अब वो बगए semiconductor के वो अधूरी है आगे बढ़ते हैं अब इसमें जो इंडिया semiconductor mission है यह क्या है इसके बारे में थोड़ा जानते हैं इंडिया semiconductor mission 2021 में launch किया गया था इसका total खर्चा जो इस पर है वो है चैटर हजार करोड यह किसके अंडर आता है ministry of electronics information and technology के अंडर आता है इसका काम यह इसका development semiconductor का और डिस्पले के development के लिए एक ecosystem तयार करना अपने इंडिया में इसका काम यह रहेगा इस mission का यह उदेश है और यह financial support भी provide करता है उन companies को जहां पर semiconductor display manufacturing और design का ecosystem बना होता है उन companies को यह आपका financial support भी provide करता है ठीक है इसके component की बात करें कौन-कौन से component इसके अंदर है देखिए यह जो semiconductor स्क्राइब्स क्या होते है कि microchip या यह आप यह कहसे सकता माइक्रोचिप manufacturing unit होती है microchip manufacturing plant होता है यह plant जो Microchip को manufacture करते हैं उनने फैफ्स बहुत जाता है ठीक है समझ देखिए तो यहा पर बात जो की जारी है एक scheme है इसके इंडिया सेमिकंडॉक्टर मिशन के अंडर उसका scheme का नाम है कि scheme for setting up semiconductor in India इसका काम क्या हुआ कि आपका जो इडिया semiconductor mission इसके अंदर semiconductor fab established की जाएगी ठीक है जो fiscal support भी provide करेगी ठीक है दूसरी scheme इसके अंडर है कि display fab in India यानिके setting up of display fab in India यानिके ऐसी यूनिट establish की जाएगी जिनका काम LCD और यह TFT बनाना होगा ठीक है एक दूसरी scheme भी है इसके जो design link incentive incentive scheme है ठीक है आगे बढ़ते है आगे है project elephant project elephant क्यों न्यू जुमाया है यह इसलिए न्यू जुमाया है कि हमारी जो ministry of environment forest and climate change है उसने field manual launch किया है जिसका नाव field manual for managing human elephant conflicts in India यह है इसका काम ही होगा कि जो human और elephant के बीच जो conflict होता है कि कई बार आपने देखा होगा कि human आपके human elephant human habitat में आ जाते है तो वो कभी कई बार फसलों को भी खराब कर देते हैं तो इस वज़े से human elephant को attack करते हैं कई बार elephant की death भी हो जाते हैं तो इस human elephant conflict को रोकने के लिए यह आपका field manual जारी किया गया है ठीक है इसका काम यह होगा कि आपका इसके conflict को रोकना इस manual को किस ने जारी किया है आपका minister of environment forest and climate ने किसके साथ मिलके जारी किया गया है वाइलाप Institute of India और worldwide fund for nature of India के द्वारा यह जारी किया गया है इसका काम यह होगा कि इसके अंदर क्या क्या है यह best practices है कि कैसे minimize किया जा सकता है human and elephant conflict को ठीक है अब थोड़ा सा elephant के बारे में current data जान लेते हैं कि इंडिया कहां exist करता है elephant के माम में इंडिया जो है क्या नाम इंडिया के अंदर लगवा 27,000 और यह कहिए कि करनाट का जो है कि सबसे ज़्यादा है highest number elephant जो है करनाट का के अंदर है ठीक अब इसके बारे में और आगे बढ़ता है कि कोशन पुछा गया था UPSC में जो कि अभी हम दिसक्स कर रहें इसमां पुछा गया था कि elephant के जो हर्ड्स होता है जो उनकी भीड होते है जो उसका जुन्ड होता है उसे कौन लीड करता है तो मैट्यार के लीड करता है मैट्यार का मतलब है यहां पर जो लार्जस्ट और ओल्डस्ट फिमेल होती है वह अपने बच्चों को लेकर हर्ड में चलती है सबसे आगे वह रहती है उनको लीड करती है उसके जैस्टेशनल पीरियड के बारे में पुछा गया था कि इसका कितनी मंत का होता है ठीक है यह सबसे लोग एगर में में मल्स की बात करें इसके जो काफ होता है जिनका जो एलेफेंट के बच्चे होते होंने काफ बोलते है यह कब पैदा कर सकती है और कब-कब यह पैदा करते कितने टाइम में जैसे कि आप यूमन जो फिमेल की बात करते है जो हुमन होता है यूमन में जो फिमेल होती है वो हर साल नो महीने में बच्चा पैदा कर सकती है मगर elephant में ऐसा नहीं है elephant जो फिमेल होती है वो 14-45 एर के बीच में हर चार साल बाद अपना इब बच्चे पैदा कर सकती है अगर इनके protection की बात करें इसमें कैसे protection संप्रोबाइड की गई है आई यूशन की रेड़ लिस्ट में इन्हें डाल गया है कि वाइल रटेक्षं एक्ट के अंदर इनnesय डोल में डाल गया है और sites के अंदर यह appendix one में आते हैं प्रोजेक्ट elephant के अंदर ही African elephants की बात करें इनकी सब इस्पीसीज होती है एक तो सवाना सब सबस्पीसीज होते हैं और दूसरी forest elephant सबस्पीस होती है सबस्पीस को भूस elephant भी बोलते हैं इनकी Global population की अगर बात करें लगए लागो तो चार लागो बल्बीयां इनके अगर प्रोटेक्शन की बात करें तो आई हो内वसीन की डैड् समें जो सवाना अलफेंट हो एनडेज्जर कैटिगरी में आता है जो आपके टेकर अलफेंट अपने से अपने क्या नाम ओपने को यह भब लब सेशह बहार निकलाते हैं तो उसको फ़ूब्स करने का प्रावदान चला गया पूब लिट्र घ्जस्योप केम्पेंबंचंव एग यह campaign है कि आपकी awareness फैलाती है कि आपको हात्यों को यह elephant को कैसे प्रोटेक्ट किया जाए एक और है initiative जिसका नाम है monitoring illegal killing of elephants जिसका माइक जिसे हम बोलते है यह 2003 में लौच किया गया था और project elephant तो हम पढ़ी रहे है जिसे 1992 में लौच किया गया था आगे बढ़ते हैं आगे एक्सपोर्ट क्रेडिट गैरेंटी कोर्पोरेशन ओफ इंडिया लिमिटिट के बारे में इस हम सोट फॉर्म में ECGC बोल सकते हैं ECGC क्या है देखे government oven credit export credit provider है यह government के दुआरे company जो यह government की company है जिसका काम कि जितनी भी आवारे इंडियन एक्सपोर्टर है ठीक है उनको क्रेड का insurance प्रोवाइड करना है कि यह क्या है यह company आपकी government बोलती है इस company को बैंकों को बोलती है कि आप पैसा दीजिए एक्सपोर्टर को अगर आपका अगर पैसा डूपता है तो उसको हम भरपाई करेंगे ठीक है यह ministry of commerce and industry के अंदर आती है जिसका आपका अगर यहां बात करें आगे इसके बारे में देखे शुरू में तो गवर्मेंट ओफ इंडिया ने जो company बनाई ती उसका नाम था इक्सपोर्ट रिस्क इंसोरेंस कॉर्परेशन जो कि जूलाई उनिस्व सकताव बनाई गए थी बाद में इसका नाम बदल के 1964 में सका नाम बदल के इसीजीसी जिसका फुल फॉर्म में एक्सपोर्ट क्रेट गैरइंटी कोर्परेशन और फिडिये लिमिटेड इसका नाम यह रख दिया गया था इसके बार में थोड़ा सो ओर जाने इसके क्या-क्या फंक्शन है हाला कि main function था हमने इसका जानी लिया है मगर फिर भी पढ़ लेता है इसका यही function है कि credit risk insurance cover provide करता है exporter को अगर कोई loss होता है goods and service जो export होता है goods and services export करता है जो exporter हमारे Indian exporter अगर उसमों कोई loss होता है तो उनको वो risk को cover करता है यह guarantee facility देता है bank को कि आप पैसा दीजिए और अगर कोई ऐसा आपका पैसा डोगता है तो उसकी भरपाई ECGC करेगा ठीक है यह अगर देखिए इसमें थोड़ा सो और आगे बढ़े तो यह जो overseas investment insurance जो इंडियन कंपनी होती है वह उनको इंवेस्टमेंट प्रवाइड करता है अगर जो आपके इंडियन investor है वह आपका abroad आपका export करते हैं उनको भी आपका इंवेस्टमेंट प्रवाइड करते हैं इसके अंदर facilities की बात करें यह वह है कि अवराल इसका एक ही में मक्सद है एक ही में प्रवाइड करता है एक्सपोर्टर को कि जो पेमेंट रिस्क होता है क्या आपने तो क्या नाम बैंक तो पैसा दे देंगे कि इनको एक्सपोर्टर को मगरा उनका अगर बैंक का पैसा डूब गया तो उसकी गैरेंटी कौन लेगा उसका insurance कौन कवर करेगा वह कौन कवर करता है ECGC कवर करता है ठीक है यह यही सब था अब अगला आर्टिकल हमारा 5G technology के बारे में थोड़ा सा हम जान लेते कि कि यह क्या है 5G technology next generation mobile broadband technology है जो की replace करेगी जो की एक तरह से एक next step है 4G LTE connections का अभी हम देख रहे हमारे देश में 4G LTE connection है सारे mobile 4G 4G LTE enabled है बहुत ही कम mobile है जो अभी latest mobile आ रहे 5G enabled आ रहे है मगर अभी अभी हमारे देश में 4G है अभी कुछी टाइम बाद इसको 5G को implement करने की रोल आउट करने की साथ जुलाई या अगस्त में government का प्लान है कि 5G technology को रोल आउट करेगी जुलाई या अगस्त मन्त में government of India का प्लान है ठीक है तो अब 5G technology feature के बारे में बात करें यह क किस उसमें operate करते किस इस स्पेक्टर में operate करती है इसकी mm wave spectrum में operate करते है जिसकी frequency 30 से 300 GHz के बीच में यह क्या है एक तरह का तीन मेंड बने हो कि अब इसमें जो लेटनि सी रेट है वह बहुत हतक तक काफी कम की गई यह यह होता है कि जैसे कि आप इंटरनेट कोई सर्च करते हो तो जो बफरिंग होतीया अगर आप सर्च करो और किलिक कर ते तुरंत वो छीज आ जाय wordt बहुत ही कम टाइम एक तरण आपको पेज खुल जायकि तो जितना टाइम किसी पेज सी रेट बहुत ही कम हो जाएगा इसकी कैपिस सिटी का मतलब यह यह कि अगर जैसे कि आप देखते हो जैसे की मान लिए फिलिप कार्ट है फिलिप कार्ट कोई ले चलाती है तो देखते होगे आपके के जो यूजर से और वह कश्टमर है वह का उनके एंके दम से बहुत जाद है हाई लेड़ पर मिलियन बिलियन ट्रैफिक आ जाता है क्योंकि जब सेल चलती है पर सेकिंड आपका बहुत सारा यूजर्स एक ही सेकिंड में काफी सारे वह आ जाते तो लोड बढ़ जाता है साइट पर तो उस चीज क्यों हैंडिल कर सकते इतनी सारे लोड को को यह हैंडिल कर सकता है फाइजी टेक्नोजी क्योंकि हाइज इसलिए इतने साथ लोड़ को टेकल कर सकता है इसके सिगनिफिकेंस की बात करें देखे एक पॉलिसी है इंडिया की नैशनल डिजीटल कॉम्मुनिकेशन पॉलिसी दोहजार अठार है उसका काम यही है कि जो भी यह आपकी कटिंग इस टेक्नोजी जैसे कि 5 टेक्नोजी वी क्लावड टेक्नोजी इंटरनेट ओफ दाटिंग्स होगी डाटा एनलेटिक्स होगी इन सब को एक प्लोट फर्म पर लाना ताकि इन सब टेक्नोजी को हम आज यूज कर सके ठीक है इसका सिगनिफिकेंस यह प्राइज में अवेलेबल कराना यह अपना में चैलेंज होगा लास्ट माइक कनेक्टिविटी देखें जो आपके मेट्रो सिटीज है यह जो अच्छी सहर सेंट सिटीज है उनमें तो आसानी से आदमी एक बार अफोर्ड कर सकता है आपके कनेक्टिविटी आसानी से दी जा सकती है क्योंकि वहां पर ऐसा इंफ्रेस्ट्रेक्ट्चर बन के पहले सी तैयार है और अच्छी बड़ी-बड़ी कंपनियां वहां पर चीज को रोल आउट करने लिए मगर लाइस्ट माइट कनेक्टिविटी से मज़े जो टियर सेक सब्सक्राइबर की जो लाइन से इंफ्रक्ट्चर से वह भी बड़ी सिटीज में बिचाए गया तो उहां पर कनेक्टिविटी प्रोवाइड करना फाइजी टेक्नोलोजी को कनेक्ट करना गाउं से यह टायर टुटायर त्री जो सिटीज है यह अपना में चैलेंजी अब गया टो इसे इस को अफॉर्डेबल बनाना क्योंकि जो फाइजी डिवाइसी जोंगे मोबाइल होंगे उनके रेट ओविसली काफी हाई होगा तो उनका फॉर्डेबल बनाना यह भी अपना में चैलेंज होगा ठीक है अगला आर्टिकल हमारा नासा का LCRD के बारे में है LCRD क्या है यह तरह का communication डेस्ट डेमोस्ट्रेशन है कि लेजर लाइट के थुरू आपका communication किया जा रहा है उसका demonstration है यह LCRD नासा किया है ठीक है LCRD का मतलब है laser communication related demonstration अभी नासा ने डेमोस्टेट किया है अपने कि नाम demonstration को जिसका नाम लेसर communication related demonstration देखें अभी हम क्या क्या करता है जो हमारा communication होता है कि नाना waves के थुरू होता है ठीक है हमारी इंवा जो एंफ्राद रेड्र्ड वेवीज होते तो होता है ठीक है यह रीडियो वेव्फ के थो मगर अभी हम स्टेफ उस्टेफ है जो नासा नहाज झोगतरू छुक्ड़ी के थरू यह कम्टिकिट करना चाता ठीक है इसको लॉंच किया गया है दिसंबर 2021 में यह नासा का पहला ऐसा लेसर कॉम्निकेशन सिस्टम है अब इसका जो LRCD है यह क्या करेगा यह जो नासा है उसको टेस्ट करने में हेल्प करेगा जो ओप्टिकल कॉम्निकेशन होता है इस पेस में अगर आप इस पेस में ओप कॉम्निकेट कर सकें तो कितना अच्छा होगा तो उसको ही इननोंत टेस्ट किया है क्योंकि अभी तम इंफरेड के ठुरू communicate करते हैं, अगर आपको space में communicate करना है, तो infrared, red के थुरू communicate करना होता है, मगर आप optical communication जो optical fiber है, उसके जो optical fiber की जो technology है, उसको use करके उसका use करके, अगर communicate कर सको तो कितना अच्छा होगा, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, LRCD जो है, यह demonstrative technology है, technology demonstration था, जो की future optical communication के जो भी mission चलेगे, उनके लिए रास्ता साफ करता है, उनके implementation में उसके बहुत ही कारगर सीध होगा, अब इसको कहां पर वो किया जाएगा, install किया जाएगा, यह देखि geosynchronous orbit में इस टेक्नोलोजी को install किया जाएगा, geosynchronous orbit हमारी लगवक 35,000 किलोमीटर अबाब होती है अर्थ से, ठीक है, आगे बढ़ते हैं इसके advantage इसके बादे में जानते है, advantage ही इसका यह है कि यह size में बहुत छोटा होगा, weight इसका बहुत कम होगा, और यह कम power की इसमें खपत होगी, as compared to जो हमारे radio instrument होता है, जो optical communication के जितने भी system बनेंगे, instrument बनेंगे, वो size में तो कम होगे, weight उनका बहुत ही कम होगा, और उनमें जब यह सब कुछ चीजे होगी, तो power consumption भी उनका बहुत कम amount में होगा, अगर size में छोटे होगे, तो इसका मतलब यह होगा, कि हम कम size में, ज़्यादा equipment उसमें fit कर सकते हैं, कहने का मतलब है, कि गागर में सागरवाला concept यहाँ पर apply होता है, weight कम होगा, तो less expensive होगा, यहनि कि कम खर्चा आएगा बनाने में, और अगर power consumption कम होगा, तो आपकी battery बहुत कम drain होगी, कम size की battery, किसी भी spacecraft को ज़्यादे time तक आपका चला के रख सकती है, यहनि कि उसका time duration, time investment ज़्यादे बढ़ जाएगा, अगर हम थोड़ा सा comparison करें, laser light, laser waves को, radio waves को, तो इनकी, इनमें difference क्या है, सबसे पहला तो difference इनकी wavelength का है, इन दोनों की wavelength अलग-अलग होती है, different होती है, यह जो laser light जो होती है, laser wave जो होती है, यह इन्फरलाइट को यूज करती है, यह short waves होती है, radio waves आपकी longer waves होती है, ठीक है, यह transmission को, data को transmit करने में help करती है, ठीक है, तो यह आज, यह था हमारा आज का session, और I hope आपको बहुत अच्छा लगा होगा, और समझ में भी आया होगा, जितने भी हमारा, आज के current effect हो, समझ में आया होंगे, तो आज के लिए बस इतना ही, इस वीडियो को जासे जा like कीजे, share कीजे, और हमारे चैनल को subscribe कीजे, कल हम और फिर हाजीर होंगे, नए आर्टिकल्स के साथ, तब तक के लिए, thank you, thank you, बर्मेट, for